Solvent Extractors Association of India C का आंकड़ा मध्य फरवरी में सामने आएगा, लेकिन उससे पूर्व उद्योग व्यापार क्षेत्र ने जो अनुमान व्यक्त किया है, उससे पता चलता है कि जनवरी 2024 के दौरान भारत में पाम तेल का आयात घटकर गत तीन माह के निचले स्तर पर आ गया, क्योंकि crude पाम तेल सीपीओ के लिए रिफाइनिंग मार्जिन ऋणात्मक होने से रिफाइनर्स द्वारा crude सोयाबीन तेल की खरीद पर विशेष ध्यान दिया गया, जिससे इसके आयात में अच्छी बढ़ोतरी हो गई। उद्योग व्यापार के जानकारों के अनुसार दिसंबर 2023 की तुलना में जनवरी 2024 के दौरान भारत में पाम तेल का कुल आयात 12 प्रतिशत घटकर 7.87 लाख टन के करीब रह गया है। इसके तहत खासकर सीपीओ का आयात 16 प्रतिशत की भारी गिरावट के साथ 5.41 लाख टन के करीब सिमट गया। जानकारों के अनुसार आरबीडी पामोलीन के मुकाबले crude पाम तेल पर मार्जिन ज्यादा ऋणात्मक बैठ रहा था, इसलिए रिफाइनर्स ने इसका आयात घटा दिया। दूसरी ओर सोयाबीन तेल का भाव पाम तेल की तुलना में अत्यंत प्रतिस्पर्धी होने के कारण इसकी खरीद के प्रति भारतीय आयातकों का रुझान बढ़ गया है। उद्योग व्यापार जानकारों के अनुसार दिसंबर के मुकाबले जनवरी में crude सोया तेल का आयात 24 प्रतिशत उछलकर एक दशमलव नौ शून्य लाख टन पर पहुंचने का अनुमान है, लेकिन फिर भी यह पिछले मार्केटिंग सीजन के औसत मासिक आयात तीन दशमलव शून्य छह लाख टन से काफी कम है। आगामी महीनों के तेल के सापेक्ष इसके प्रीमियम में कमी आई है और इसका दाम घटकर प्रतिद्वंदी खाद्य तेलों के समकक्ष आ गया है। साथ ही अर्जेंटीना में सोयाबीन का शानदार उत्पादन होने की उम्मीद है। जहां तक सूरजमुखी तेल का सवाल है तो जानकारों ने दिसंबर के मुकाबले जनवरी में इसका आयात 19 प्रतिशत घटकर 2.11 लाख टन रह जाने का अनुमान लगाया है, जिसका प्रमुख कारण सामुद्रिक परिवहन खर्च, किराया में भारी बढ़ोतरी होना बताया जा रहा है। पाम तेल एवं सूरजमुखी तेल के आयात में गिरावट आने से जनवरी में खाद्य तेलों का कुल आयात घटकर ग्यारह दशमलव नौ शून्य लाख टन के करीब रह जाने का अनुमान है, जो दिसंबर के आयात से नौ दशमलव दो प्रतिशत कम है। Bureau report, Market Times TV.